कोई छोटा सा नन्हा मासूम सा पपी हो सकता है। सोचिए कैसे होते हैं छोटे वाले, सब बोलते हैं कि बड़े क्यूट हैं, इतने इतने वो ऐसे ऐसे चलते भी है तो गिर पड़ते हैं। और उसने एक दिन आपको काट लिया और आपको Rabies दे दिया। ये कैसे हुआ? कुछ तो, कुछ तो रास्ते में, अगर प्यार करते हो सचमुच किसी से, जितनी भी नीयत साफ हो सकती है, अपने आप से साफ पूछना, उसको अपना प्रेम दे रहे हो या अपना Virus? आप भी कभी इतने से थे, थे ना, मासूम थे, आप ऐसे कैसे हो गए? आज थोड़ा विचारिएगा। तो क्या हो जाता है हमारी जीवन यात्रा में जो हमारी Masoomiyat खो जाती है और हम वैसे हो जाते हैं जैसे आज हैं। ये सोचिएगा, लिखिएगा। लिखने में सुविधा होगी अगर अपने बचपन की कोई तस्वीर आप थोड़ा, एक पुरानी और एक आज की, पुरानी पे लिखिएगा ये मैं हूँ, आज की पे लिखिएगा ये Virus है। घट के भीतर चोर लगत हैं, बैठे घात लगाई। घट, उदाहरण से समझाता हूँ। आजकल इस पर बहुत शोर चल रहा है, जो ये हमारे सड़कों पर Stray Dogs होते हैं, हुँ? हिंदी में बोल देते हैं आवारा कुत्ते। और ये भी बात सही है कि दुनिया भर में Rabies से सबसे ज़्यादा मौतें भारत में होती हैं। दुनिया में जितनी मौतें Rabies से होती हैं उसमें से तीस चालीस प्रतिशत सिर्फ भारत की हैं। भारत है, भारत के बाद चीन का नंबर आता है। Rabies होता भी ज़्यादातर कुत्तों के ही काटने से है, बिल्ली आदि से भी हो सकता है, पर ज़्यादातर कुत्तों से ही होता है। Rabies वाला कुत्ता काटता क्यों है? हम समझना चाहते हैं। घट के भीतर चोर लगत हैं, बैठे घात लगाई। Rabies वाला कुत्ता काटता क्यों है? और इसीलिए ज़्यादा लोगों को वो काट पाता है क्योंकि वो अन्यथा नहीं काटता था। कोई साधारण सा कुत्ता है, जैसे सड़क के कुत्ते होते हैं, साधारण अपना वो शांत रहने वाला, तो ऐसे होते हैं सड़क वाले बेचारे कि उनको ऐसे हू कर दो तो भग भी जाते हैं। पर जब उसको Rabies हो जाता है तो काटना शुरू कर देता है। वो क्यों काटता है? घट के भीतर चोर लगत है, बैठे घात लगाई।
Virus आता है वो इरिटेट करता है उसके ब्रेन को।
वो काटता क्यों है?
Virus आके ब्रेन में इरिटेट होता है।
वो काटता क्यों है? वो नहीं काटता, Virus काटता है। नहीं समझे?
Virus लार के माध्यम से ही फैल सकता है। Virus उस कुत्ते को मजबूर करता है कि तुम काटो ताकि मैं अगले में फैलूं। कुत्ते ने नहीं काटा, Virus ने काटा। घट के भीतर चोर लगाते हैं। आपको लगा कुत्ते ने काटा है, कुत्ते ने तो काटा ही नहीं है। कुत्ता काटता था Virus से पहले, जब उसको Virus नहीं था। आप उस कुत्ते को पाँच साल से जानते हो, आपके घर के आगे ही कहीं बैठा करता था, उधर घूमता था, कभी काटा उसने? अब अभी भी उसने नहीं काटा है, उसने नहीं काटा, Virus ने काटा। Virus ने क्यों काटा है? क्योंकि Virus को अगला शरीर चाहिए। जो Virus होता है, जैसे कुत्ते ने काट लिया, कुत-, ये आमतौर पे एक कुत्ते से दूसरे कुत्ते में जाती है। आदमियों में तो बहुत, ये, ये आदमियों की बीमारी नहीं है, ये कुत्तों की बीमारी है आपस की। कुत्ता आदमियों को काट लेता तो आदमी में भी आ जाती है। तो एक कुत्ते ने दूसरे कुत्ते को काटा तो वो वहाँ से चलता है, उसका जो Virus है वो धीरे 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 कर करके कर करके पहुँचता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक, ब्रेन में पहुँच गया और रीढ़ तक पहुँच जाता है, यहाँ तक पहुँचता है। ब्रेन में पहुँच के उसका काम पूरा हो गया। जितना एक शिकार के अंदर जितना वो फैल सकता था, Virus क्या चाहता है? फैलना। और Virus को फैलने के लिए जो खाद, पानी, हवा, वातावरण चाहिए वो कहाँ मिलता है? होस्ट शिकार के शरीर के अंदर। जैसे आपको, आपको जीने के लिए क्या चाहिए? ये चाहिए। तो आप कहते हो मुझे जीने के लिए साहब हवा चाहिए, आपको पानी के अंदर डाल दिया तो आप क्या हो जाते हो? तो इसी तरीके से हर जीव को अपने लिए एक अनुकूल वातावरण चाहिए होता है। आपके लिए जैसे हवा है एक अनुकूल जगह, वैसे ही Virus के लिए हवा नहीं जगह है। Virus को आप ऐसे हवा में छोड़ दोगे वो मर जाएगा। Virus को आप ऐसे ही छोड़ दीजिए हवा में तो मर जाएगा। Virus सिर्फ कहाँ जिंदा रह सकता है? होस्ट बॉडी के अंदर। तो Virus वहाँ से चलता है चलता है यहाँ पहुँच जाता है। अब यहाँ पहुँच के जो कुछ भी वो कर सकता था, अब यहाँ पे उसने अपना जो स्वार्थ था वो पूरा कर लिया। अब उसे क्या चाहिए? अगला शरीर। तो वो वहाँ से लार में आता है। वो वहाँ से कहाँ पे आता है? अब लार में आता है। कहता है यहाँ पे तो जितना मैं फैल सकता था, आबादी बढ़ा सकता था, आबादी बढ़ा ली। काम वही है आबादी बढ़ाने का। काम क्या है? आबादी बढ़ाओ, आबादी बढ़ाओ, आबादी बढ़ाओ। कहता है यहाँ जितनी आबादी बढ़ा सकता था बढ़ा ली। तो लार में आता है, और लार में आने भर से क्या होगा? कुत्ते की लार में बैठा है तो बैठा है, तो Virus कुत्ता बन जाता है। अब वो कुत्ता नहीं है, अब वो Virus है, वो Rabies Virus है वो। और वो कुत्ते को मजबूर करता है उसके ब्रेन पर कब्जा करके कि जा काट। कुत्ते ने नहीं काटा, Virus ने काटा। Virus कुत्ते को मजबूर कर रहा है जा काट, क्योंकि काटने से कुत्ते को क्या मिला? कुछ नहीं। क्या मिला? गोली मार देते हैं अक्सर। जब कुत्ता काटता है तभी तो और पता चल जाता है Rabies वाला है, उसको और जल्दी मार देते हैं। वैसे भी मर ही जाता है, उसको Rabies हो गया तो मरेगा, पर जब वो काट लेता है तो और जल्दी मारा जाता है। कुत्ते को तो कुछ भी नहीं मिला काट के, किसको मिला? Virus को मिला। घट के भीतर चोर लगत हैं, बैठे घात लगाए। आप जो कर रहे हो आप नहीं कर रहे हो, चोर करवा रहा है। कुत्ते ने नहीं काटा है, Virus ने काटा है। हम कुछ नहीं करते।
हम कुछ नहीं करते, हमसे करवाया जाता है किसी और के स्वार्थ की पूर्ति हेतु। Virus जानते हैं कितना चालाक होता है? इसी उदाहरण को और आगे बढ़ा रहा हूं। वो अपने आप को प्रकट ही नहीं करता जब तक कि वो अजेय ना हो जाए। जो उसके सिम्टम्स होते हैं वो प्रकट ही नहीं होते जब तक कि Virus इनविंसिबल नहीं हो गया। इसीलिए एक बार Rabies के सिम्टम आ गए तो आप उसे बचा नहीं सकते व्यक्ति को। व्यक्ति को तभी बचा सकते हो जब तक उसमें सिम्टम ना आए हो। सिम्टम माने क्या होते हैं Rabies के सिम्टम? एंग्जाइटी होती है और Hidrphobia होता है, ये सब होता है ना, डिल्यूजनल हो जाता है आदमी, ये सब Rabies में होता है। एक बार ही होना शुरू हो गया, अब वो मरेगा। आज तक दुनिया में मुश्किल से 20-25 लोग हैं जो जो बचा लिए गए सिम्टम्स के प्रकट होने के बाद भी, वरना कोई नहीं बचता। अगर Rabies का सिम्टम आ गया तो आप मरोगे। आप बचाए जा सकते हो सिम्टम प्रकट होने से पहले। आप जाके इंजेक्शन लगवा लीजिए, उसके जो भी इंजेक्शन होते हैं 3 7 कुछ, आप इंजेक्शन लगवा लीजिए, आप बच जाओगे, कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर आपने देर कर दी और सिम्टम आ गए तो अब नहीं बचोगे। ये सिम्टम छुपा के कौन रखता है? आ, क्योंकि अगर पहले ही प्रकट हो गए तो तो Virus मार दिया जाएगा। अगर पहले ही प्रकट हो गए तो Virus को हम मार देंगे। तो Virus बहुत चालाकी से अपने लक्षणों को छुपा के रखता है, वो सामने ही नहीं आने देता लक्षण। और जब लक्षण सामने आते हैं तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। Virus मुस्कुराता है, बोलता है अब पछताए होत क्या, चिड़िया चुग गई खेत। अब तुम्हें पता भी चल गया कि Rabies हो गई है, तो अब क्या कर लोगे, बचा सकते हो तो बचा लो। लक्षणों के प्रकट होने के बाद एक हफ्ते के भीतर भीतर लगभग सभी रोगी विदा हो जाते हैं। एक हफ्ता अधिकतम है, उसको 10 दिन जी जाए तो बड़ी बात। लक्षण प्रकट ही नहीं होने देता, ये प्रकृति है। लक्षण प्रकट हो गए तो उसकी आबादी कम हो जाएगी, लक्षण प्रकट हो गए तो आबादी कम हो जाएगी। तो वो भीतर क्या करता है, अपने आप को छुपा, घट के भीतर चोर अपने आप को छुपा के रखता है। चोर प्रकट हो गया तो चोर मारा जाएगा। बीमारी अपने लक्षण छुपा के रखती है। चोर भी प्रकट होता है, पर कब? जब सब कुछ हो चुका है, काम पूरा हो चुका है, अगली सुबह आई है तब प्रकट हुआ, अरे चोरी हो गई, अब कर सकते हो जो कर लो, अब तो चिड़िया चुग गई खेत।
या जब चोर घुस में, घर में घुस आएगा और आप सो रहे हो गहने पहन के और वो पूरे तरीके से अब घर पे छा लेगा, तब आपके सिरहाने खड़ा हो जाएगा बंदूक लेके और कहेगा उठ। अब चोर प्रकट हो गया, पर अब आप कुछ कर सकते हो क्या? अब तो घर में आ गया, उसने घर में अपना जहाँ भी उसको अपने आप को पोजीशन करना था कर लिया, और अब वो आपकी सिरहाने खड़ा हो गया और कह रहा है उठ, चल हार उतार। अब आप कुछ कर लोगे? टू लेट। हम जो कुछ भी कर रहे हैं हमसे कोई चोर करवा रहा है, हम कुछ नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं। यहाँ तक तो आपने कहा कुत्ते से Rabies का Virus करा रहा है, थोड़ी बुद्धि आगे बढ़ाइए, Rabies के Virus से कौन करा रहा है? गुणा गुणेश। यहाँ कोई करने वाला नहीं है। कुत्ते को क्यों बोल रहे हो कि मेरे पीछे दौड़ के उसने काट लिया? कुत्ता नहीं दौड़ रहा था, लार वाला Virus दौड़ रहा था। जल्दी से जाओ, मुझे उसके शरीर में प्रवेश दिलाओ। तुम्हारा शरीर सैचुरेट हो गया है, तुम्हारे शरीर में अब और जगह नहीं है मेरे बढ़ने की, जाओ मुझे उसके शरीर में डालो, जाओ मुझे उसके शरीर में डालो ताकि मेरा डीएनए मल्टीप्लाई हो सके। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये प्रक्रिया गर्भाधान से बहुत अलग है क्या? किसी दूसरे के शरीर में प्रवेश करके अपना डीएनए उसके शरीर में डाल देना, तो कुत्ता काटने वाली तो बात है। नहीं ठीक है, प्रेम वगैरह आपको बहुत है, वो नमस्कार, पर बात तो वही है और परिणाम भी शायद मैं नहीं जानता। लोग वैसे ही मेरे पीछे पड़े हुए हैं, हम्म? लोग थोड़ी पीछे पड़े हुए हैं। अब आपके पीछे Rabies वाला कुत्ता पड़ा होता है थोड़ी कहोगे वो पड़ा है, Virus पड़ा है पीछे। हम कुछ नहीं कर रहे, हमसे कोई करवा रहा है। इसीलिए बुद्ध ने कहा हम हैं ही नहीं, हम शून्य हैं। अंधी प्रक्रियाएं हैं, वो अपना काम कर रही हैं। हमें लगता है हमने किया, हमें लगता है दूसरों ने किया, हमें लगता है कुत्ते ने काटा। कुत्ते ने तो काटा ही नहीं, वो आपका ही कुत्ता था। बहुत सारे तो घरेलू कुत्ते होते हैं जिनके काटने से Rabies होता है। वो आपका ही कुत्ता था, इतना सा था वो पपी, आप उसको लेके आए थे, आपने उसको पाला है, आप उसको बोलते हो मैं तो पेट मदर हूँ, ये सब करते हो। वो आपको कैसे काट सकता? उसने तो काटा ही नहीं।
किसी और ने काटा, पर इल्ज़ाम इस पर जाएगा, हम जानते ही नहीं, एट्रीब्यूशन एरर, हमें पता ही नहीं कौन करवा रहा है। घट के भीतर चोर लगत है, घट खाली है, शून्य है। आचार्य नागार्जुन, घट शून्य है, घट के भीतर जो भी खटपट है वो चोरों की है। जितना कुछ खटपट चल रही है भीतर वो किसी और की खटपट है, घट की नहीं है। घट तो कुछ, घट तो मिट्टी है, घट रखा है, घट माने घड़ा, घट माने घड़ा, और घड़े में से रात में आपको कुड़कुड़ कुड़कुड़ कुड़ आवाज आ रही है, तुम्हारे घड़ा आवाज कर रहा है, वो चूहा घुसा है भाई। घट का भी आवाज करता है क्या? वैसे ये घट है हमारा, ये घट खाली है, इसमें जो भी आवाज़ आ रही हो किसी और की है, आपकी नहीं है। आप खाली हो, आप शून्य हो, आप कुछ नहीं हो, आप नहीं हो, आपके भीतर कोई घुसा है जो सब करवा रहा है। इसको कहते हैं आविष्ट होना, पजेस्ड होना। आप क्या सोचते हो भूत प्रेत वो चीज़ है जिसमें ऐसे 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 करा जाता है? नहीं, भूत प्रेत वो भी चीज़ है जिसमें सुबह सुबह टाई लगा करके दफ्तर जाया जाता है। आप थोड़ी जा रहे हो, कोई घुसा है आपके भीतर जो आपको टाई पहनवा रहा है, फिर गाड़ी में बैठा रहा है, फिर कार्ड स्वाइप करवा रहा है, फिर लॉगिन करवा रहा है, कोई और है। You are possessed. Virus, जो उदाहरण में Virus है वो अध्यात्म में वृत्ति कहलाता है। वृत्ति, मैंने किया, इससे बड़ा झूठ कोई नहीं है, क्योंकि इसकी शुरुआत ही मैं से है, जो मूल झूठ है, मातृ झूठ है, mother falseness, deception, lie, mother illusion. आप प्राणी विज्ञान में जाएंगे, जीव विज्ञान में, वहां एक के बाद एक उदाहरण पाएंगे जहां पर एक जीव दूसरे के शरीर में प्रवेश करके दूसरे का व्यवहार बदल देता है, दूसरे का व्यवहार बदल देता है अपने स्वार्थ अनुसार। कोई आपके शरीर में प्रवेश करता है और अपने स्वार्थ के लिए आपका व्यवहार बदल देता है और आपको पता नहीं लगता। आप कहते हो वो व्यवहार तो मेरा है, वो व्यवहार आपका नहीं है, वो व्यवहार उसका है जो आपके शरीर में प्रवेश कर गया है। ठीक है ना? ये होता है जीव विज्ञान में। मनोविज्ञान में क्या होता है इसी के समतुल्य? अरे यार, मनोविज्ञान में क्या प्रवेश करता है आप में? हाँ, वहां जीव तो स्थूल होता है, Virus स्थूल है, उसको आप देख सकते हो ऐसे। वहां कुछ और है जो आप में प्रवेश करता है और आपको पूरी तरह बदल देता है अपने स्वार्थ अनुसार।
हम वैसे हैं, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम में हमारी इंद्रियों से जगत प्रवेश कर चुका है और वो हमसे करवा रहा है। हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे। ये जो Hidrphobia होता है उसमें व्यक्ति पानी नहीं पी पाता। कहते हैं पानी से डर लग रहा है, पानी से डर नहीं लगता, बस ये है कि यहाँ पे मसल स्पैज्म आते हैं तो पानी घुटक ही नहीं सकता। जब घुटक ही नहीं सकता तो पानी लेता है तो पानी फंसता है, तो पानी को बार बार उलट देता है, तो लोगों को लगता है कि ये पानी से डर रहा है, डर नहीं रहा है। कोई कोई स्वयं ऐसा करेगा कि पानी ना पिए? करेगा क्या? ये उससे कोई करवा रहा है, वरना आप ऐसे थोड़ी करते। इसी तरीके से हम में जो कुछ इंद्रियों के माध्यम से प्रवेश करता है ना, वो हमसे करवाता है वो काम जो हम पे ही भारी पड़ते हैं। वो हमें पानी ही नहीं पीने देता। किस पानी की बात कर रहा हूं? ज्ञान की। वो हमें पानी नहीं पीने देता। Hidrphobia, ज्ञानोफोबिया कर देता है हमें। सोचो आदमी कितना अजीब होगा जिसको पानी पिलाओ और वो पानी से ऐसे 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 कांपे और पानी पिला भी दो तो पानी उलट दे। कैसा अजीब आदमी होगा। हम कैसे अजीब आदमी हैं जो ज्ञान से दूर भागते हैं और ज्ञान दे भी दो तो ज्ञान उलट देते हैं। हम नहीं कर रहे, हमसे कोई करवा रहा है। वो Virus जो हम में प्रवेश कर चुका है, और अगर वो करवा रहा है तो उसमें भी उसका कुछ स्वार्थ है। ये जो करवा रहा है ना, इसमें उसका स्वार्थ है। समाज आपको ज्ञान नहीं लेने देगा। Rabies का कुत्ता दूसरे को काटता है तो क्या फैलता है? कुत्ता नहीं फैलता। आप क्रोध में भर के दूसरे को काटते हो तो आप नहीं फैलते, क्रोध फैलता है। अभी तक क्रोध किसमें था? सिर्फ आप में। आपने क्रोध में दूसरे को काट लिया, क्रोध का Virus कहां चला गया? सामने वाले में भी। अभी एक क्रोधी था, आप कितने क्रोधी हो गए? अब सत्संग का मतलब समझ में आ रहा है? सत्संग का मतलब होता है इम्यूनाइजेशन। और बकवाद, गॉसिप का क्या मतलब होता है? पहले कूड़ा सिर्फ मेरे दिमाग में था और मैंने जाके तुझे क्या करा? काट लिया। वो कूड़ा तेरे शरीर में भी, कौन से शरीर में? स्थूल में नहीं, मन सूक्ष्म में। वो कूड़ा तेरे अंदर भी चला गया। अब तू भी एक कैरियर बन गया है। पहले सिर्फ मेरे भीतर था, मैंने तुझमें फैलाया, अब तू क्या करेगा? आगे फैलाएगा।
पर जैसे Rabies, टिटनस, इन सब के खिलाफ क्या आता है? वैक्सीन आती हैं, उससे आप में एक लग, एक स्तर की इम्यूनिटी विकसित हो जाती है। वो इम्यूनिटी अनंत नहीं होती, बूस्टर लगवाने पड़ते हैं। आपको टिटनेस की डोज लगी होगी बचपन में, पर अभी भी आप कहीं से शरीर छिलवा के चले जाइए तो डॉक्टर अभी भी आपको लगाता है। क्यों लगाते हैं डॉक्टर आपको अभी भी? क्योंकि इम्यूनिटी कम हो गई थी, पहले लगी थी। अब इम्यूनिटी क्या होती है? आप ही के शरीर में इम्यूनिटी वाली सेल्स आ जाती हैं, उनकी तादाद घटती रहे, तो कहता है चलो खतरा कौन ले। इसी तरीके से ज्ञान होता है, उसका व्यवहार करना पड़ता है, उसको जीना पड़ता है। इसलिए संतों ने कहा है कि जाओ बैठो, रोज़ रोज़ जाकर बैठो। ये मत सोचो कि बचपन में एक डोज लगवा ली थी तो जन्म भर चलेगी। ये कौन सा दोहा है ये आप लोग लिखेंगे, जहाँ वो कहते हैं रोज़ बैठो, रोज़ नहीं बैठ सकते, दो दिन में बैठो, दो दिन में बैठ सकते, हफ्ते में बैठो, पंद्रह दिन में बैठो, और जो एकदम नहीं बैठ सकता वो कहते हैं जा जाके मर, तुझे कोई नहीं बचा सकता। क्योंकि बाहर जो Virus है वो तो लगातार आप पे आक्रमण कर ही रहा है। और इम्यूनिटी आपने मान लिया कि एक बार बचपन में हमें लग गया था वो डीपीटी तो हमारा काम हो गया, ऐसे थोड़ी होता है। रोज़ चाहिए होती है, क्योंकि आक्रमण भी आपके ऊपर रोज़ हो रहा है। हमारे व्यवहार में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम स्वयं कर रहे हो। ये कितनी खतरनाक बात है ना, कितनी ज़्यादा खतरनाक बात है। अभी कोविड हुआ था, उसके Virus को ही लेके एक बात समझिए। कोविड भीड़ में फैलता था, हम जानते थे, हम कहते थे भैया दूरी बनाओ, काहे चिपक रहे हो एक दूसरे से, जितना चिपकोगे उतना फैलेगा। और थोड़ी दूरी है तो वो नहीं पहुंच पाता, क्योंकि वो एयरबॉर्न है, वो ऐसे फैलता है, उतनी दूर में नहीं पहुंच पाता वो आप तक। तो भीड़ वालों को लगेगा ज़्यादा, क्योंकि वो कहाँ घुसे थे, और जिनको लगा वो कौन है? भीड़ वाले, जिनकी भीड़ में घुसने की, तो वो आगे भी क्या करेंगे, वही भीड़ में घुसेंगे आगे और फैलाएंगे। Virus को बहुत अच्छे से पता है फैलना कैसे है। Virus कह रहा है भीड़ वालों को लगो जिनकी भीड़ की आदत है, वो भीड़ में जाएंगे तो उन्हें लगेगा, और चूंकि भीड़ में जाने की इनकी आदत है इसीलिए वो मुझे लेकर के फिर भीड़ में जाएंगे, दोबारा औरों को लगवाएंगे। कोई और है जो आपसे करवा रहा है ये सब कुछ, वो आपको भली भांति परख रहा है और आपको परख के आपका शिकार कर रहा है। एकांतवासी को थोड़ी लगेगा। जैसे एकांतवासी को कोविड नहीं लगता, वैसे ही एकांतवासी को कई बीमारियां भी नहीं लगती मानसिक। भीड़ वालों को जैसे कोविड लगेगा, और जैसे भीड़ वालों को कोविड लगेगा भी और वही कोविड फैलाएंगे ही भी, उसी तरीके से जो सामाजिक भीड़ में घिरे रहना पसंद करते हैं उन्हें मानसिक Virus भी ज़्यादा लगते हैं और वही फैलाते भी हैं।
समझ में आ रही बात? अब आगे देखो, Virus सबसे ज़्यादा आप किसको फैलाते हो? मतलब क्या निकला? घर के एक आदमी को है तो वो क्या करेगा? पर घर में अगर एक आदमी स्वस्थ हो तो क्या वो सबको स्वस्थ कर पाता है? दिन भर आप यहाँ पे आकर के बोलते रहते हो, अरे अरे मेरे घर वाले मुझे गीता में नहीं बैठने देते। आप स्वस्थ हो, अपने घर वालों को स्वस्थ कर पाए? नहीं कर पाए, नहीं कर पाए ना। पर घर में अगर एक को Virus लग गया तो घर में छह लोग हैं तो छह को लगेगा, और उन छह में भी सबसे पहले किसको लगेगा? जो आपके सबसे निकट का है, जो आपसे चिपक के रहता है, उसको सबसे पहले लगेगा। और सबसे ज़्यादा चिपक के हमारे कौन रहता है? जिसको हम क्या कहते हैं? प्रेम। तो प्रेम का अर्थ ही होता है, ले मेरा Virus तू भी ले, मेरा Virus तू भी ले। आपको जिससे प्रेम नहीं, उसको कैसे कोविड या कोई Virus दे के आओगे बताओ तो? कुछ Virus तो ऐसे होते हैं जो फैलते ही वो जो खास तरह का लव है उससे, जैसे एचआईवी, वो तो प्रेम से ही फैलता है। जिससे प्रेम नहीं उसको कैसे एचआईवी दे के आओगे? खून से। नहीं तो कोई तरीका ही नहीं है। जो हम पर छाता है, जो हमें पजेस करता है, वो हमारे व्यवहार को परख कर हमें पजेस करता है, पहली बात। दूसरी बात, हमें पजेस करने पजेस करने के बाद माने हम पे कब्जा करने के बाद, हम पे स्वामित्व लेने के बाद, हम्म, वो हमारे व्यवहार को अपने अनुसार बदलता भी है। वो हमारे व्यवहार को अपने अनुसार बदलता भी है। तो हमारा व्यवहार फिर हमारा व्यवहार होता नहीं है, वो किसी और का व्यवहार है। वैसा व्यवहार हम कर तो हम रहे हैं, लेकिन फायदा किसी और को हो रहा है। वो व्यवहार कर तो हम रहे हैं, लेकिन उस व्यवहार से फायदा किसी और को हो रहा है। जैसे कोल्हू का बैल, जैसे रेहट का पशु, वो व्यवहार तो कर रहा है, क्या व्यवहार है उसका देखा ही नहीं होगा कभी। वो व्यवहार तो कर रहा है, लेकिन हाँ नहीं, वो खुद तो कहीं नहीं पहुंचेगा। जो उसमें से तेल आ रहा है वो किसको मिलेगा? वो आप पियोगे तेल, उसे खुद मिलता है क्या? खेत में भी जो अब नहीं होते उतने, पर जो बैल लगे होते थे वो फसल खुद खाते हैं क्या? जो उसमें से अन्न उगेगा वो कौन खाएगा?
हम जो कुछ कर रहे हैं वो हमसे करवाया जा रहा है। घट के भीतर चोर लगे थे और वो चोर जो है वो हमारे मालिक बन गए हम में घुस के। बाहर से आए चोर हम में घुसकर हमारे मालिक बन गए हैं। Rabies का Virus कुत्ते में घुस के कुत्ते का मालिक बन जाता है और फिर कुत्ते से पता नहीं क्या क्या करवाता है, हिंसा करवाता है, मरवाता है, सब कुछ करवा देता है कुत्ते से। और ये तो हम जानते ही बहुत अच्छे से कि आपको Virus लगा हो और आपके गर्भ में शिशु हो तो उसको लगेगा ही लगेगा। अब इसी का जो मनोवैज्ञानिक इक्विवेलेंट है वो खुद ही सोच लो कि माँ को जो मानसिक वृत्तियाँ लगी हुई हैं, माँ माने अभिभावक, दोनों माँ बाप या जो भी परिवार पूरा, वो बच्चे को लगेंगी ही लगेंगी। घट के भीतर चोर लगत है, अन्यथा घट खाली है, चोर ही है घट के भीतर। और उन चोरों ने इस कदर कब्जा किया है, उनका पोजीशन, उनका स्वामित्व इतना पूर्ण है, इतना एब्सोल्यूट है कि वो अब अपने आप को चोर नहीं बोलते, वो अपने आप को मैं बोलते हैं। मैं माने मालिक, बोलते हैं मैं, मैं, ये मैं कर रहा हूं, आप थोड़ी कर रहे हो। सोचो कितना कुटिल होगा Virus जो कुत्ते को मजबूर करता है कि जा काट, और खुद कहाँ आके बैठ गया है? लार में आके बैठ गया है। खुद Virus आके लार में आके बैठ गया और कुत्ते से बोल रहा है काट, और जैसे ही कुत्ते ने काटा वो लार से उसके अंदर घुस जाता है घाव के, और घाव के अंदर घुस के चुपचाप बैठा रहता है, अपनी मौजूदगी किसी को पता नहीं लगने देता, जब तक वो जहां काटा है वहां से चल करके यहां तक नहीं पहुंच जाता। इसीलिए अगर आपको कोई कुत्ता या बिल्ली वगैरह मुंह पर या माथे पे काट ले या यहाँ, तो वो ज़्यादा घातक सिद्ध होगी चोट, क्योंकि उसमें जो Virus है उसे दूरी बहुत कम तय करनी पड़ेगी, वो जल्दी ही ब्रेन तक पहुंच जाएगा। और ब्रेन पे पहुंचने के बाद, ब्रेन पे पहुंचने से पहले वो लार में आता नहीं, ब्रेन में पहुंचने के बाद वो लार में आता है। तुम, तुम उसकी कारीगरी देखो, उसकी चालाकी समझिए। ये काम हमारे साथ रोज़ हो रहा है। Virus जब कर रहा है तब तो फिर भी पकड़ में आ गया, क्योंकि Virus बाहरी है, भौतिक है, मटीरियल है, तो वो दिखाई दे जाता है एक आपको। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वगैरह होते हैं ना, उनमें दिख भी जाता है, आप Virus का शेप भी देख सकते हो, ऐसा है। पर यही काम जब एकदम सूक्ष्म सटल तरीके से हो रहा होता है और आप में मान्यताएं प्रवेश कराई जा रही होती हैं, मान्यता के Virus, तब आप क्या करोगे? बिलीफ के Virus का क्या करोगे?
और जब भी आप किसी मान्यता पर चलते हो, उसमें आपको कुछ नहीं मिलता, ठीक वैसे जैसे काटने से कुत्ते को कुछ नहीं मिलता। अपने मालिक को काट रहा है, पालतू कुत्ता अपने मालिक को काट रहा है, उसे क्या मिलेगा? काटने से कुछ नहीं मिलता कुत्ते को। वैसे ही हम जिन मान्यताओं के Virus पर चलते हैं उनसे हमें भी कुछ नहीं मिलता, बस मान्यताओं को कुछ मिल जाता है। माया जैसे कोई कॉन्सेप्ट ना हो, जैसे कोई जीव हो, मुझे बहुत बार लगा है। माया कोई सिद्धांत नहीं है, कोई एब्स्ट्रैक्शन नहीं है। माया जैसे कोई चल, चलता फिरता जीव है, जैसे हम ही माया है। कोई जीव क्या बोले, ये जो जीव है यही माया है। हम थोड़ी देर पहले भूख की बात कर रहे थे। आप अपने आप को व्यक्ति समझते हो, आपकी आंतों में बैक्टीरिया, फंगस ये करोड़ों की तादाद में रहते हैं और आपका व्यवहार वो वहाँ बैठ के बदलते रहते हैं, क्योंकि आप जो खा रहे हो आप ही थोड़ी खा रहे हो, बहुत सारा वो खा रहे हैं। तो उनको क्या चाहिए उसके अनुसार वो आपकी भूख बदल देते हैं। उनको क्या चाहिए, आप आपकी आपके यहाँ बैठे हुए हैं, समझ रहे हैं? आप तो सोच रहे हो आप हो, आप आप नहीं हो, आपके भीतर करोड़ों और बैठे हैं और वो सब मैं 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 मैं, सबके पास मैं है, मैं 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 मैं। तो उनको जो चाहिए उसके अनुसार वो आपकी भूख बदल देते हैं। आपका आज अचानक मन कर रहा है कि अरे आज आज ऐसे तो होता नहीं, आज कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है, मीठा खाने का। आपका नहीं कर रहा है, उसका कर रहा है, और उसने जा कर के आपके ब्रेन को सिग्नल दिया है मीठा मीठा मीठा। तो आप मीठा मीठा कर रहे हो, वो मीठा आपके किसी काम का नहीं है। बिल्कुल हो सकता है कि आप मोटे आदमी हो या आपको मधुमेह है, वो मिठास आपको तो भारी पड़ जाए, पर वो मिठास किसको चाहिए? वो भीतर कोई बैक्टीरिया बैठा हुआ है और उसको अपने मल्टीप्लिकेशन के लिए या अपनी किसी और जैविक प्रक्रिया के लिए आज शुगर मॉलिक्यूल की ज़रूरत है, तो वो आपको मीठा खाने को मजबूर कर देगा। वो मजबूर करेगा जाओ मीठा खा के आओ। ये क्या हो गया? मैं का क्या हुआ? सबसे पहले तो उसको बिल भेजना चाहिए हमको कि भाई साहब ये जो मिठाई थी ये दो पीस छप्पन रुपए की आई थी, सबसे पहले तो इनवॉइस क्लियर करिए, क्योंकि खाई मैंने नहीं खाई आपने है, पर ऐसा आप कर नहीं पाओगे। तो माया महाठगिनी हम जानी। कोई आपकी जेब से पैसे लूट जाए छप्पन रुपए तो आपको याद रह जाएगा छप्पन रह गया, और कोई आपके पेट के अंदर घुस के लूट के गया, आप क्या करोगे?
हम हम नहीं हैं, घट के भीतर चोर बसत हैं। हमारा कुछ भी हमारा नहीं है। आपके विचार जो आ रहे हैं, कहीं कोई केमिकल है, कहीं कोई कुछ है, ये है वो है, हजार तरीके। अभी हम बैठे हुए हैं, Virus वही थोड़ी होता है जो सिम्टम्स दे दे। इस समय भी लाखों करोड़ों Virus पता नहीं कितने अलग-अलग तरीके के हमारे शरीर में घुसे हुए हैं, और उनमें से बहुतों का स्वार्थ ये है कि वो एसिम्टोमेटिक रहें, कि वो सिम्टम ना दिखाएं। उनका स्वार्थ इसी में है। वो सिम्टम दिखाएंगे तो पकड़े जाएंगे, मारे जाएंगे। तो बहुत सारे कोविड में सबसे खतरनाक रोगी कौन सा होता था? जो सिम्टम नहीं दिखाता था। वो मौज में दुनिया घूम के आता था, बाजार घूम रहा है, गले मिल रहा है, कुछ भी कर रहा है, पार्टी कर रहा है, और दुनिया भर को वो Virus बांटता फिर रहा है। तो Virus तो चाहता है कि वो अपनी मौजूदगी गुप्त रखे। वैसे ही हमारे भीतर ही पता नहीं क्या क्या घुसा हुआ है जो गुप्त है, लेकिन हमारे व्यवहार को संचालित कर रहा है। और चूंकि वो गुप्त है इसलिए आपको उसका बोलो, उसी Virus को पता करने को बोलते हैं आत्मज्ञान। तो बार बार बोला है मैंने कि आत्मज्ञान में कोई आत्मा का नहीं पता किया जाता, ये अपने भीतर जो विदेशी सामग्री घुसी हुई है उसको ही पता करने को आत्मज्ञान बोलते हैं। कुछ बहुत इससे साधारण निष्कर्ष हैं जो स्पष्ट होने चाहिए। जो कोई भी आविष्ट हो, पजेस्ड, उससे दूर रहना, क्योंकि वो व्यक्ति अपना मालिक खुद, दूर रहना। वो अगर आपसे संपर्क भी कर रहा है, संबंध भी कर रहा है, तो किस लिए? ताकि वो अपना जो रोग है, Virus है, पैथोजन है, वो आप में किसी तरीके से प्रविष्ट करा सके। तो हमारे संबंध ज़्यादातर ऐसे ही होते हैं। एक आदमी के भीतर की बीमारी आतुर होती है नया शिकार खोजने को, तो संबंध बनाया ही इसीलिए जाता है ताकि बीमारी एक से दूसरे में फैल सके। ये Sambandhon ki Prakriti है, ये संबंधों की पैथोलॉजी है। इससे ये भी समझ रहे होगे स्वास्थ्य फैलाना कितना मुश्किल होता है। इससे ये भी समझ रहे होगे क्यों हम लिखा करते हैं कि this is the most important and the most difficult mission in the world. आपकी संस्था जो काम कर रही है, स्वास्थ्य फैलाना बहुत मुश्किल है। स्वास्थ्य फैलाना उतना ही मुश्किल है जैसे पेनिसिलिन का आविष्कार।
और बैक्टीरिया फैलाना कितना मुश्किल है? बहुत आसान, वो अपने आप होता है। और एंटीबायोटिक्स आने में कितने दिन लग गए? हजारों साल तक मनुष्य बैक्टीरियल इन्फेक्शन से कितने अलग अलग तरीके के मरता रहा मरता रहा, बीमार पड़ता रहा, कितने कष्ट झेले, और तब जा कर के कैसे कैसे कठिनाई के बाद जा कर के एंटी, अभी भी पता है सारे जितने बैक्टीरिया हैं उनके खिलाफ एंटीबायोटिक्स आज भी नहीं बने हैं, क्योंकि ये नए नए इनके म्यूटेशंस होते रहते हैं। अब बहुत सारे सुपर बग्स कहलाते हैं अब ये। सुपर बग्स क्या होते हैं? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट। जो लोग एंटीबायोटिक्स ज़्यादा लेते हैं वो वो उनको सुपर बग्स ज़्यादा लग जाते हैं, और सुपर बग्स पैदा ही होते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस से। तुम डाल डाल, तुम एंटीबायोटिक बनाओगे, मैं उसके बाईपास करने का तरीका निकाल लूँगा। ये चल रहा है चूहे बिल्ली का खेल। बहुत मेहनत से बनाई जाती है एंटीबायोटिक या कोई भी बीमारी या स्वास्थ्य का कोई भी उपाय, और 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 <clears throat> दवाई इतनी मेहनत से बनाई जाती है और बीमारी अपने आप फैल जाती है, अपने आप फैल जाती है। एक काम के लिए अथाह प्रयत्न चाहिए और दूसरा काम तो बस ऐसे ही है, जैसे बहता पानी ढलान पर अपने आप आगे बढ़ जाएगा। किसी से बात करो तो पूछो अपने आप से, वो है या Virus है? वो है या Virus है? अब भ्रांति है, लेकिन पहले लोगों में विश्वास था कि जिन्हें Rabies हो जाता है उनमें कुत्ता ही प्रवेश कर जाता है तो भौंकने लगते हैं। ऐसी मान्यता अभी बहुत लोगों में, उन्हें लगता है कि जिसे Rabies हो जाएगा भौंकेगा। मानते थे कि कुत्ता प्रवेश कर गया है। कुत्ता नहीं प्रवेश करा है, Virus प्रवेश करा है। और बताऊं आपको बहुत खतरनाक बात, एक होता है लिटिल पपी सिंड्रोम, जिन्हें कुत्ता, जानते हो इसको? कौन जानता है क्या होता है ये? हो नहीं जाते, कैसे हो जाएंगे? इंसान को पपी कैसे हो जाएगा? लेकिन जिन्हें Rabies हो जाता है उन्हें लगने लगता है उनके पेट में पपीज आ गए हैं। पुरुषों को भी लगने लगता है कि वो प्रेग्नेंट हो गए, उनके पेट में पपीज हैं। पपी सिंड्रोम बोलते हैं इसको। कुछ ऐसा है नहीं। और जिसको पता ना हो कि उसे Rabies हुआ है, Rabies हुआ, उसको ऐसा लगेगा भी नहीं। ये मान्यता है। चूंकि ऐसा माना गया तो उसे भी ऐसा लगने लगता है कि मेरे साथ ऐसा हो रहा नहीं तो ऐसा वाहियात ख्याल क्यों आएगा किसी को, खास तौर पे किसी पुरुष को, कि उसे गर्भ हो गया और गर्भ में कुत्ते के बच्चे हैं। ऐसा तो नहीं आएगा, पर आ जाता है।
और जब ये हो जाए तो उसके दो तीन दिन के अंदर मौत हो जाती है। मान्यता का शिकंजा जब ऐसा हो जाए कि आप विक्षिप्त ही व्यवहार करने लगो तो यही मृत्यु है, यही मृत्यु है। अगर प्यार करते हो सचमुच किसी से, जितनी भी नीयत साफ हो सकती है, अपने आप से साफ पूछना, उसको अपना प्रेम दे रहे हो या अपना Virus. और भूलना नहीं, प्रेम बड़े श्रम से दिया जाता है और Virus सोते सोते भी दे दिया जाता है। आपको कोविड है, आप अपने छोटे बच्चे के बगल में सो रहे हो, आपने उसको कोविड दे दिया सोते सोते, कोई श्रम नहीं लगा। लेकिन अब उस बच्चे का उपचार कराने में बहुत श्रम लगता है। स्वास्थ्य श्रम से आता है, बीमारी तो स्वप्न से भी आ जाती है, निद्रा से भी आ जाती है। पूछिएगा बहुत बहुत ईमानदारी से, जिससे रिश्ता बना रहे हो उसको क्या दे रहे हो, Virus या वैक्सीन? एक और सुनिएगा मज़ेदार बात, आपको कोई भी पैथोजन लगता है, हम्म, चाहे Virus हो, बैक्टीरिया हो, फंगस हो, कुछ भी, आपको जो दर्द हो रहा होता है ना, इसको आप बोलते हो आपको दर्द हो रहा है या कष्ट हो रहा है, नुकसान हो रहा है, वो आपका दर्द है, उसका लाभ है। आप तो कह रहे हो कि ये मुझे लग गया, इससे मुझे दर्द हो रहा है, आपको दर्द हो रहा है, उसे लाभ हो रहा है। क्योंकि जहां जहां आपको दर्द हो रहा है वहीं वहीं पर वो फैल रहा है। और जितना आपको दर्द होगा और आपके घाव बन जाएंगे, मान लीजिए आपको लिप्रसी का लग गया, जितना आप आपकी खाल बर्बाद होती जाएगी उतना उसके फैलने की संभावना बढ़ती जाएगी। आप जितना बर्बाद हो रहे हो उतना वो आबाद हो रहा है। कोई और है जो आप में बैठकर आपकी बर्बादी से अपनी आबादी बढ़ाता है। लिप्रोसी कोढ़ बैक्टीरियल होता है, तो जानते होंगे ना, अब बहुत कम लोगों को होता है, पहले बहुत बड़ी बात होती थी। वो क्या करता है, वो खाल, मसल, हड्डी तीनों बर्बाद कर देता है। लेकिन वो आपकी बर्बादी है, उसकी नहीं। वो जितना आपके फैलेगा, संक्रमण को और फैलाने की उसकी ताकत उतनी बढ़ती जाएगी। आपकी बर्बादी में उसकी आबादी है। कोई और है, घट के भीतर चोर बसत हैं, आपकी बर्बादी चोर की आबादी। तो जब आप कहो कि मुझे कोढ़ ने बर्बाद कर दिया, साहब नहीं नहीं नहीं, आप एक नहीं हैं, आप दो हैं। आपको लग रहा है एक बर्बाद हुआ है, असली बात यह है कि दूसरा आबाद हुआ है।
कोविड के Virus के लिए सन 2020, 21 और 22 क्या थे? स्वर्ण युग। उसकी पुश्तें याद करेंगी कि तीन सालों की एक अवधि आई थी जब हमने दुनिया पे राज करा था। आपकी बर्बादी उसकी आबादी, और वो बाहर नहीं है, वो आपके भीतर है, भीतर है। और भीतर भी वो शत्रु बनकर नहीं, अन्य बनकर नहीं, अदर बन के नहीं, पराया बन के नहीं है। भीतर वो मैं बनकर है, वो आई बनकर भीतर बैठा हुआ है। Rabies का कुत्ता जब भौंके तो कुत्ता नहीं भौंक रहा, Virus भौंक रहा है। समझ में आ रही है बात ये सब? हमारे भीतर क्या क्या है लिखिएगा। और अगर ये भी लिख सकें कि जो आपके भीतर है, थोड़ा याद करके कैसे वो आपके भीतर आया, तो और अच्छा होगा। आपके भीतर क्या क्या है और कैसे वो आपके भीतर आ गया, क्योंकि सदा से आप ऐसे नहीं थे। कोई छोटा सा नन्हा मासूम सा पपी हो सकता है। सोचिए कैसे होते हैं छोटे वाले, सब बोलते हैं कि बड़े क्यूट हैं, इतने इतने वो ऐसे ऐसे चलते भी है तो गिर पड़ते हैं। और उसने एक दिन आपको काट लिया और आपको Rabies दे दिया। ये कैसे हुआ? कुछ तो कुछ तो रास्ते में अनपेक्षित हुआ है, कुछ तो इस यात्रा में गड़बड़ हुई है, कोई तो विदेशी तत्व है जिसने प्रवेश करा है। आप भी कभी इतने से थे, थे ना, मासूम थे, आप ऐसे कैसे हो गए? आज थोड़ा विचारिएगा। वो कहानी तो सुनी होगी, बचपन में सभी पढ़ते हैं कि राजा ने चित्रकार को बोला कि जा करके राज्य में जो सबसे मासूम हो उसका चित्र बना लाओ। तो चित्रकार गया, खूब खोजा और कहीं उसे कहीं एक बहुत छोटा सा बच्चा मिला, बोला यही सबसे दिख रहा है मुझे मासूम, उसका तस्वीर बना लाया। दस बीस साल बीते, तो राजा ने उसी चित्रकार को बुलाया, बोला कि जाओ और जो राज्य में सबसे खूंखार और क्रूर और हिंसक दिखता हो, जाके उसकी तस्वीर बना लाओ। तो चित्रकार ने इधर उधर बहुत खोजा, जब बहुत कोई क्रूर दिखा नहीं तो राजा से बोला मैं जेलों में देख सकता हूँ आपकी, वहाँ पे कोई मिल जाए। तो राजा ने कहा देखो। तो उसने जा कर के जेलों में देखा तो वहाँ उसे एक अत्यंत वीभत्स क्रूर दिखाई दिया चेहरा, तो वो उसका बना लाया। जब बना लाया तो राजा ने कहा किसका है, मुझे मिलना है। तो राजा उसके पास गया, राजा सामने खड़ा हुआ तो रोने लग गया फूट फूट के। तो राजा ने कहा क्या है? तो बोला आपने दस बीस साल पहले किसी मासूम चेहरे का चित्र बनाने के लिए भेजा था ना इन्हीं चित्रकार को? तो वो बोला, राजा बोले हाँ भेजा तो था, तुम्हें कैसे पता? बोले वो जो इस मासूम बच्चे का चित्र इन्होंने बनाया था वो मैं हूँ मासूम बच्चा, मैं ही वो मासूम बच्चा हूँ बीस साल पहले जिसका ये चित्र बना के लाए थे और कहा था इससे मासूम कोई नहीं हो सकता, और मैं ही अब वो खूंखार बर्बर आतताई कैदी हूँ जिसको आपने हिंसा के उदाहरण के तौर पर आज चित्रित करा है। तो क्या हो जाता है हमारी जीवन यात्रा में जो हमारी Masoomiyat खो जाती है और हम वैसे हो जाते हैं जैसे आज हैं। ये सोचिएगा, लिखिएगा। लिखने में सुविधा होगी अगर अपने बचपन की कोई तस्वीर आप थोड़ा देख लें, बल्कि <clears throat> अपने विवरण के साथ संलग्न ही कर दें। हम्म, एक पुरानी और एक आज की। पुरानी पे लिखिएगा ये मैं हूँ, आज की पे लिखिएगा ये Virus है।
रहो भाई अब से खबरदार, रहो भाई अब से खबरदार, रहो भाई अब से खबरदार, रहो भाई। गुरु दीन्हा माल खजाना, गुरु दीन्हा माल खजाना, राखो जुगत लगाई, राखो जुगत लगाई। पावरती घटने नहीं पावे, पाव रति घटने नहीं पावे, दिन दिन होत सवाई, दिन दिन होत सवाई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। क्षमाशील की माला पहनो, क्षमाशील की माला पहनो, ज्ञान वस्त्र लगाई, ज्ञान वस्त्र लगाई, दया की टोपी सिर पर देके, दया की टोपी सिर पर देके, और अधिक बन आई, और अधिक बन आई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। वस्तु पाई गाफिल मत रहना, वस्तु पाई गाफिल मत रहना, हर दिन करो कमाई, हर दिन करो कमाई। घट के भीतर चोर लगत है, घट के भीतर चोर लगत है, बैठे घात लगाई, बैठे घात लगाई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। वस्तु पाई गाफिल मत रहना, वस्तु पाई गाफिल मत रहना, हर दिन करो कमाई, हर दिन करो कमाई। घट के भीतर चोर लगत है, घट के भीतर चोर लगत है। बैठे घात लगाई, बैठे घात लगाई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। वस्तु पाई गाफिल मत रहना, वस्तु पाई गाफिल मत रहना। हर दिन करो कमाई, हर दिन करो कमाई। घट के भीतर चोर लगत है, घट के भीतर चोर लगत है। बैठे घात लगाई, बैठे घात लगाई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। बाहर ज्ञान रहे सिपाही, बाहर ज्ञान रहे सिपाही, भीतर भक्ति अधिकाई, भीतर भक्ति अधिकाई। सुरती ज्योति हरदम सुलगे, सुरती ज्योति हरदम सुलगे। कस कर तेल चढ़ाई, कस कर तेल चढ़ाई। अब से खबरदार रहो भाई, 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 अब से खबरदार रहो भाई।
जी।
जो मैं बौरा तो राम तोरा, लोग मरम का जाने मोरा। मैं बौरी मेरे राम भरतार, ता कारण रचि करियो श्रृंगार। माला तिलक पहरी मन माना, लोग नी राम खिलौना जाना। थोड़ी भक्ति बहुत अहंकारा, ऐसा भक्ता मिले अपारा। जो मैं बौरा तो राम तोरा, लोग मरम का जाने मोरा।
अ, मैं आचार्य जी से डेढ़ साल से जुड़ी हुई हूँ यूट्यूब के माध्यम से। बाकी अभी मैंने पिछले इसी दिसंबर से गीता सत्र ज्वाइन किया है और तब से मैं आचार्य जी से मिली हूँ तो अ, मेरी एक तलाश खत्म हो गई है जो बचपन से ही मीन्स जब से समझ आई है, होश आया है, तब से एक गुरु की तलाश थी और मैं काफी जगह भटकी भी हूँ, अ, लेकिन एक बार जाने के बाद दोबारा कभी नहीं गई। फिर वो एक सेटिस्फेक्शन ही नहीं मिला, वही मंत्र वगैरह ही मिलते थे और उनमें को, कभी कुछ ऐसा नजर नहीं आया। बाकी जब आचार्य जी को सुना, बस अंदर से वही आवाज आई कि बस यही तो चाहती थी।